तो आ चुके Exercise 3.2 के क्वेश्चन बी में, ठीक है। इसको क्वेश्चन ए ले लेते हैं और इसको क्वेश्चन बी ले लेते हैं। क्वेश्चन ए में हमने 1 से लेकर 5 तक के क्वेश्चन करे, ठीक है। 1 की मैं अलग वीडियो बना चुका हूँ, 2 3 4 5 इन पांचों की मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। अब क्वेश्चन बी में आए हैं, तो इस बी क्वेश्चन में 6 से लेकर 10 तक के हमें क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो क्वेश्चन बी बोला क्या है हमें, find the value of the trigonometric function in exercise 6 से 10। मतलब जो हमें क्वेश्चन है 6 7 8 9 और 10, इन पांचों में हमें वैल्यूज निकालनी है। साइन 765 की क्या होगी, कॉसेक माइनस का 1410 की क्या होगी, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन 6 कर लेते हैं। तो हमें क्वेश्चन 6 में निकालनी है साइन 765 डिग्री की वैल्यू। तो इसमें सबसे पहले हमें ऐसे, अब इतना बड़ा नंबर दिया हुआ है, हमें तो साइन 30 की वैल्यू पता है, ज्यादा से ज्यादा हमें साइन 360 की वैल्यू पता है, हमें साइन 765 की वैल्यू तो पता नहीं है। तो ये निकालने के लिए जब भी ऐसा कोई बड़ा सा नंबर आ जाए तो हमेशा डिवाइडेड बाय 180 कर दिया करो, ठीक है। एक तो वो तरीका है, या फिर सीधा अपन क्वाड्रेंट बना लेते हैं। ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, ठीक है। तो 765 को तो मैं यहां से 0 डिग्री, ठीक है, ये हमारा 0 डिग्री है, 0 डिग्री से चला 90, 90 से चला 180, 180 से चला 270, 270 से चला 360, 360 हो गया, अभी भी 765 से छोटा है। 360 में एक और बार 90 बढ़ा तो मैं पूरा 180 बढ़ गया, ठीक है। मैंने 90 बढ़ा, फिर मैं 180 हुआ, फिर 270 हुआ, फिर 360 हुआ, तो अब यहाँ पे आ गया मेरा 720 डिग्री, ठीक है। तो जब हमने यहां से लेकर एक सर्कल लगाया तो 360 डिग्री बना, ठीक है। फिर जब हमने वापस एक और सर्कल लगाया तो 720 डिग्री बना। अब हमें दिया क्या हुआ है, 765 दिया हुआ है, तो यहाँ पे हमारा 720 हुआ है, तो मैं 765 लाने के लिए कुछ और प्लस करूंगा, ठीक है। तो मतलब मेरा लाए कहां करेगा, एक्स फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाए करेगा। समझ में आ रही है बात? तो मैं 765 को तोड़ के कैसे लिख सकता हूं कि भाई 180, देखो साइन 765 को मैं तोड़ के कैसे लिख सकता हूं, साइन 180 इंटू 4 प्लस 45 डिग्री। कैसे लिखा मैंने, मैंने क्या करा, मैंने एक सर्कल लिया 180 डिग्री, ठीक है, ये आधा सर्कल लिया मैंने मानो 180 डिग्री, फिर मैं वापस 180 डिग्री घुमा तो 180 इंटू 2 हो गया, एक सर्कल हो गया, मतलब ये 360 डिग्री। फिर मैंने वापस 180 डिग्री करा तो 180 डिग्री इंटू 3, और जब मैंने वापस 180 करा तो 180 इंटू 4 हुआ, ठीक है। अगर इसको हम सात से, अ, मतलब 765 को अगर हम 180 से डिवाइड करते ना तो भी हमारा यही चीज आनी थी। तो 180 को सबसे पहले हम 4 बार काटते 720 बचता, 720, फिर 765 में से अगर 720 गया तो कितना बचा, 45।
ठीक है, तो यही चीज लिखी है मैंने। 765 की वैल्यू क्या आई, 180 इंटू फोर प्लस का 45, क्योंकि हमें पता है dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. तो यही करा हमने, ये था हमारा डिविडेंड। ठीक है, यहाँ से अगर हमने 765 को 180 से डिवाइड करा, अंदर वाला होता है डिविडेंड, बाहर वाला होता है डिवाइजर, क्वोशेंट वो होता है जो यहाँ पे बचता है। ठीक है, मतलब 180 इंटू फोर करा हमने तो 720 आया, बचा क्या 45, और ये जो 45 बचता है ये होता है हमारा रिमाइंडर। ठीक है, तो सेम टू सेम चीज मैंने यहाँ लिख दी। 180 क्या था divisor, divisor into quotient, quotient क्या था 4, तो वही लिखा, प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर में क्या बचा था 45। तो मतलब 765 को मैं ये चीज लिख सकता हूं। तो ये लिखने के बाद हमें सिर्फ काम पड़ता है एक तो साइन से और एक पड़ता है 45 से, क्योंकि ये थीटा है। बाकी 180 इंटू फोर जो है ना, ये हमारा काम आता है क्वाड्रेंट बताने में। क्या बताने में, क्वाड्रेंट। अब इसने बता दिया मुझे फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगा, तो मैं 180 इंटू फोर को भूल जाऊंगा, सिर्फ साइन और 45 डिग्री रखूंगा। ठीक है, अब क्वाड्रेंट का मतलब क्या, अगर ये देखो फर्स्ट में हमारे ऑल पॉजिटिव होते हैं, साइन भी पॉजिटिव कॉस भी पॉजिटिव, तो यहाँ पे साइन के आगे हमने कुछ लगाया नहीं क्योंकि पॉजिटिव होता है। अगर यही चीज सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करती या फिर थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करती, तो थर्ड में मुझे पता है साइन नेगेटिव होता है, तो मैं इसके सामने नेगेटिव लगा देता और 180 इंटू फोर को भूल जाता। ठीक है, तो वही चीज है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आया है, 180 इंटू फोर को मैं भूल गया, मुझे पता चल गया फर्स्ट क्वाड्रेंट, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब पॉजिटिव होते हैं इसलिए मैंने इसी के आगे भी पॉजिटिव लगा दिया। और साइन 45 की मुझे वैल्यू पता है वन बाय रूट टू, तो ये हमारा आंसर आ गया। अब ये वन बाय रूट टू क्या आया, ये 765 की वैल्यू आई, मतलब साइन 765 की वैल्यू अगर कोई हमसे पूछे तो हमारा सीधा सा आंसर आना चाहिए वन बाय रूट टू। ठीक है, डायरेक्ट आंसर आना चाहिए। तो यहीं पे क्वेश्चन 6 खत्म होता है।